राम भाई साहब।
राम राम संदीप जी, राम राम।
भाई साहब अपना शुभ नाम और प्रॉपर एड्रेस शेयर करें जी।
मेरा नाम सुभाष बिश्नोई है और proper address Subhash Bishnoi dairy farm, Shri Ganganagar main city, Karanpur road, MSM Sainik school के सामने, मेन बस स्टैंड जो गंगानगर डिस्ट्रिक्ट है और रेलवे स्टेशन से ढाई से तीन किलोमीटर दूर है जी।
जी।
और जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो जी नब्बे पाँच सौ पचहत्तर जीरो पच्चीस चौंतीस, अठानवे दो सौ चौरानवे जीरो तैंतीस सतावन, ये दो कॉन्टैक्ट नंबर है जी। दोनों पे व्हाट्सअप चलते हैं, दोनों पे कॉलिंग है जी।
तो आज की वीडियो में भाई साहब कितनी गायें सेल के लिए अवेलेबल दिखा रहे हो जी?
आज की वीडियो में संदीप जी आठ गाय हैं जी, आठ की आठ प्रेग्नेंट गाय हैं और हर प्रकार की गाय है, देसी में भी है, क्रॉस में भी है, गिर क्रॉस में भी है, हर प्रकार की गाय जी।
आठ गायें जी। जी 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 जी।
और इसके अलावा अपने पास गाय तो पच्चीस तीस होती है एनी टाइम में, कैसी भी गाय कोई भी भाई ले सकता है जी।
जी। कभी भी विजिट कर सकता है, यानी कि कभी भी विजिट करके ले जा सकता है।
हाँ जी, हाँ, कभी भी विजिट करके यहाँ आके खरीद सकते हैं। आज भी कुछ भाई आए हैं, उनका भी इंटरव्यू आपको दिलवाएंगे जिन्होंने आके गाय खरीदी है ऐसे हरियाणा से आए हुए जी।
जी जी जी। तो दोस्तों नीचे स्क्रीन पर नंबर मेंशन हो रहे हैं भाई साहब के, आप संपर्क कर सकते हैं। इससे आगे भाई साहब सबसे पहले गायों की डिटेल शुरू करते हैं जी।
गाय की डिटेल भी है और एक बार और भी बता देता हूँ भाई जी, भी जो भी भाई गाय लें, कहीं से भी लें, विजिट करके लें तो सबसे बढ़िया है।
जी जी जी।
हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों काम है, लेकिन विजिट करके लें तो उनके लिए फैसिलिटी है, आप आके देख के अपनी देख परख के गाय खरीद सकते हैं। और हमारा जो ऑनलाइन का सिस्टम है वो भी हम पूरी पेमेंट आने के बाद ही गाय भेजते हैं जी।
जी जी।
कई बार क्या है, कई भाई कहते हैं गाय के साथ आदमी भेज दो, हमारे पास ऐसा सिस्टम नहीं है। आप यहाँ आके देख के गाय ले सकते हो। ऑनलाइन जो हमें जानते हैं वो तो ऑनलाइन भी लेने ले रहे हैं जी, क्योंकि हम लगभग पच्चीस साल से इसी काम में लगे हुए हैं।
जी
डेयरी फार्मिंग अपना काम है जी, हर ब्रीड की गाय और भैंस के पे काम है। कोई भाई अपने आके चेक करे, दूध दुए, शांत स्वभाव की ले। और हमारे पास जितनी भी गाय होती है बिल्कुल शांत स्वभाव की होती है। थनों की गारंटी रहती है, प्रेगनेंसी की गारंटी रहती है, पीछा नहीं दिखाती इस गारंटी है, दूध अपना नहीं पीती है गारंटी है जी। ये घर तक होम डिलीवरी तक वो गारंटी है जी। और आज की वीडियो में जो रेट बताएंगे वो एक हजार किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री है जी।
अच्छा जी।
एक हजार किलोमीटर तक का ट्रांसपोर्ट फ्री है, घर पहुंच तक के एक हजार किलोमीटर तक के रेट बताएंगे, चाहे भाई एक हजार के किलोमीटर के अंदर तक कोई भी ले सकता है। और जैसे कई भाई महाराष्ट्र के वीडियो देख रहे हैं, उनकी कंप्लेन रहती है हमारे लिए ट्रांसपोर्ट फ्री नहीं कर रहे, आंध्रा के नहीं कर रहे, उनके लिए जो पंद्रह सौ किलोमीटर तक उनसे पांच हजार रुपये एक्स्ट्रा लिया जाएगा जो रेट होगा जी। पांच हजार में महाराष्ट्र में और आंध्रा में ट्रांसपोर्ट करवाया जाएगा जी।
पांच हजार रुपये उनको करना पड़ेगा।
हाँ, पांच हजार रुपये अलग से देने पड़ेंगे महाराष्ट्र के लिए और आंध्रा के लिए।
सबसे पहले दोस्तों एक नंबर पर यह गाय आपको खोलकर चलाकर दिखाई जा रही है। साहिवाल ब्रीड के अंदर है। ब्रीड करेक्टर की बात करें तो स्वर्ण कपिला के काफी लक्षण इसमें देखने को मिल रहे हैं। सही है भाई साहब?
आइए भाई जी, पहले बयान के संदीप जी और प्योर स्वर्ण साई वाला, लक्षण नहीं है, प्योर स्वर्ण साई वाला है।
जी। जी जी
इसकी आंखें नाक ये देख सकते हैं, बिल्कुल स्वर्ण साई वाला जी, पहले ब्यांत में।
और ये ब्याने वाली है, लगभग अभी दस दिन में बच्चा देने के लिए इसका जो टाइम बच्चा वो शेष है जी। दस दिन में बच्चा दे देगी और पहली बार में ही चौदह से पंद्रह किलो दूध देगी जी।
अडर काफी अच्छा बनाएगी जी।
आर्डर जी बहुत ही अच्छा बनाएगी। इसका जो मदर मिल्क रिकॉर्ड है वो भी स्वर्ण साहिवाल थी, इसकी माँ थी जो भी, और इसको साहिवाल का ही सीमन लगा हुआ है और पहली बार में चौदह पंद्रह किलो दूध गारंटी के साथ देगी जी।
जी जी। अभी ब्याने में लमसम पाँच सात दिन ले लेगी, दस दिन, यानी कि सलवटे पूरा भरेगी पीछे से।
दस दिन ही ले लेगी भाई जी अभी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो सुभाष भाई जी अपने प्राइस के बारे में बात करें, रिजनेबल सा लेने वाला प्राइस
इसको जी तिरपन हजार रुपए में एक हजार किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री है जी।
फिफ्टी थ्री थाउजेंड के अंदर
हाँ जी, प्योर स्वर्ण साहिवाल है और फिफ्टी थ्री थाउजेंड में एक हजार किलोमीटर तक कोई बाइक खरीद सकते हैं, घर पहुंच की फैसिलिटी अवेलेबल है जी।
जी। ठीक है जी। बांध दो भाई साहब, इससे आगे नेक्स्ट।
दूसरे नंबर पर एक
और क्रॉस ब्रीड के अंदर आप गाय देख सकते हैं, काफी अच्छी हाइट वेट की है। अडर की बनावट है वो भी देख सकते हैं, काफी शानदार है। मुठिया ब्लैक कलर के अंचल है, थनों में स्पेस भी देख सकते हैं, बिल्कुल ब्रीक पतली चमड़ी की गाय है भाई साहब।
हाँ जी, बिल्कुल ब्रेक है। और संदीप जी एक देख सकते हैं, बिल्कुल जेड ब्लैक भी है जी, कहीं भी इसमें सफेद बाल नहीं है।
जी जी
ये गाय दूसरी बार ब्याने वाली है, साहिवाल में और जर्सी में क्रॉस है जी।
जी जी। बहुत भाई अभी गर्मियों के सीजन में ऐसी गायों की डिमांड कर रहे हैं जी।
गर्मियों के लिए तो जी ये डीप फ्रिज है, जैसे कहते हैं ना फ्रिज में, फ्रिज में इसका दूध रख तो वैसा दूध रहेगा जी।
जी। और अडर अडर में नसें बहुत उभरी हुई है जी।
क्यों बहुत ही जी इसने पहली बार में तेईस किलो दूध दिया संदीप भाई, दूसरी बार ब्याने वाली है ये, एक दो दिन में ब्याह जाएगी, दूसरी बार ब्याएगी जी, और बहुत ही अच्छा आर्डर ग्रोथ करेगी जी।
अच्छा जी। जी
और अब की बार ये दूध देगी ना वो पच्चीस किलो से ऊपर देगी जी गारंटी के साथ।
जी। ट्वेंटी फाइव लीटर से प्लस
हाँ पच्चीस किलो। ऐसी गायों को लोग तो कई भाई साहिवाल प्योर बता देते हैं, लेकिन ये प्योर साहिवाल नहीं है, मैं भाइयों को बता देता हूँ।
जी।
इसमें थोड़ा जर्सी क्रॉस है, लेकिन इसका गलकंबल नाभि है, देख सकते हैं प्रॉपर है जी, जेड ब्लैक है। और इसका जो संदीप भाई रेट रखा गया ना वो अस्सी हजार रुपये है, एक हजार किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री है और पच्चीस किलो से ऊपर दूध की गारंटी है जी।
जी। तो भाई जी अपने बात करते हैं जैसे एक हजार किलोमीटर ट्रांसपोर्ट जो भी अपने बता रहे हैं इंक्लूड इसमें कर कर, यानी कि विदाउट ट्रांसपोर्ट कोई भाई इस गाय को अपना फार्म से लेना चाहते हैं, जैसे अपना व्हीकल लेके आ रहे हैं, तो विदाउट ट्रांसपोर्ट क्या प्राइस रहेगा?
जी। इसको जी सात से आठ हजार रुपये कम कर दिए जाएंगे जी।
आठ हजार के समथिंग।
हाँ जी,
यानी कि आप जो प्राइस बता रहे हो एक हजार किलोमीटर का, उसमें बड़ी गाड़ी का प्राइस मतलब भाड़ा आप जी जी जॉइंट के हिसाब से, क्योंकि बहुत से भाई ऐसे भी होते हैं ना, यहाँ पर आने के बाद में जैसे उनको एक हजार किलोमीटर तक कोई भी चीज लेके जानी होती है, तो मेरे आइडिया से लमसम
हाँ हमारा तो जी जॉइंट में ही जाती है जी, हमारी तो रोज गाड़ियां जाती हैं हर हर क्षेत्र में जी। हाँ हाँ, अपने फार्म से डायरेक्ट आके लें तो इसी रेट में मिलेंगे जी और ट्रांसपोर्ट फ्री मिलेगा जी।
जी जी ठीक है जी। इससे आगे जी नेक्स्ट।
आगे दोस्तों
तीसरे नंबर पर एक और मिक्स ब्रीड के अंदर आप गायें देख सकते हैं, इसकी भी अडर क्वालिटी काफी शानदार है, हाइट वेट में भी काफी अच्छी बच्ची है, बिल्कुल छोटा सा फेस है भाई साहब
हाँ जी, ये संदीप जी दूसरी बार भी आएगी ये बछड़े भी, इसमें भी एच एफ का और साहिवाल का क्रॉस है जी।
जी।
क्रॉस की है सभी, प्योर एचएफ की या प्योर जर्सी की अपने पास नहीं है, सभी क्रॉस ब्रीड या मिक्स ब्रीड में है, जिसके ये दूध भी अच्छा दे और फैट भी इनकी अधिक है जी, क्योंकि जो भाई दूध बेचने के लिए लेते हैं और ये कितनी भी गर्मी हो गर्मी महसूस नहीं करेगी जी।
जी। जी जी। अभी लमसम 45 डिग्री टेम्परेचर है जी, अपने वीडियो बना रहे हैं।
हाँ, अब अभी लगे 45 डिग्री के आसपास टेम्परेचर है, कोई भी भाई गर्मी नहीं मना रही है।
जी जी।
और ये दूसरी बार ब्याने वाली है, पहली बार में इस गाय ने 24 किलो दूध दिया जी।
जी। फर्स्ट इलेक्ट्रेशन के अंदर
हाँ जी, अब की बार इससे जो दूध का अनुमान है वो 26 किलो से ऊपर का है जी,
ये गारंटी वाला रहेगा भाई साहब, 26 किलो दूध वाली।
गारंटी वाला जी। 26 किलो दूध गारंटी के साथ देगी, दूसरा ब्यांत है जी।
तो दोस्तों अभी अडर भरना है, क्योंकि कई भाई सोच लेते हैं कि अभी नीचे ले, ले, लेवटी दिख नहीं रही जी, उस हिसाब से।
ये लगभग हफ्ता ले लेगी जी, बहुत बढ़िया ऑर्डर बनाएगी।
जी जी।
26 किलो दूध की गारंटी है, कोई भाई गारंटी से खरीद सकते हैं। पेमेंट कर दें जी, बयान के बाद ले जाएं, दूध के ले जाएं जी।
ये होती है जी असली गारंटी।
असली गारंटी 100% गारंटी से काम करते हैं जी, जब तो 25 साल से काम कर रहे हैं।
बाकी रजिस्टर्ड Dairy Farm है भाई साहब का, काफी लंबे समय से, जैसे भाई साहब ने बताया कि 25 सालों से इसी काम में लगे हुए हैं।
हाँ जी, ये अभी 80,000 की दे देंगे जी, विद ट्रांसपोर्ट 1000 किलोमीटर जी।
तो प्राइस के बारे में बात करें भाई साहब, 80,000 है। तो आज 25-25 किलो वाली कितनी गायें लेकर आए हो जी?
25-25 किलो वाली दो है जी, एक और अब साहिवाल क्रॉस में आएगी, वो भी लगभग 20 प्लस की गारंटी की है जी।
अच्छा जी, बड़ी बड़ी गायें हैं यानी कि।
हाँ जी,
तो चौथे नंबर पर आज के दौर की बात करें तो सबसे मोस्ट डिमांडेड गाय हैं जी,
हाँ गिरलैंडो बड़ी डिमांड है भाई जी इसकी, डिमांड भी क्यों ना हो जी, इसको जब 50 डिग्री प्लस में भी बांध दो, इसमें गर्मी मनानी नहीं, दूध भी ए टू मिल्क ही देना है जी, कोई भी लैब में टेस्ट करा ले।
बहुत भाई। जी जी जी।
और जैसे ये बछड़ी पहली बार ब्याने वाली है जी, पहली ब्यान में 20 किलो दूध देगी जी।
जी। तो दोस्तों आप भी देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही है। हाइट लेंथ की बात करें तो बहुत ही अच्छी है। दूध देने की क्षमता इन गायों में काफी अधिक रहती है और फैट की परसेंट भी काफी अच्छी रहती है।
भाई जी ये दूध तो 25 किलो दे सकती है पहली बार में, लेकिन आप कम बता रहे हैं कि अभी 10 दिन पड़े हैं।
जी जी। तभी तो इन गायों का क्रेज है जी।
हाँ जी, अभी 10 दिन बाकी है पहली बार में। हाइट और अडर क्वालिटी, थनों का स्पेस, थनों की बनावट, हर एक चीज देख सकते हैं, शानदार से शानदार है।
और लमसम कितना समय ले जाएगी जी?
अभी 10 दिन ले लेगी संदीप जी।
10 दिन।
हाँ जी, ये 75,000 की दे देंगे जी, 1000 किलोमीटर ट्रांसपोर्ट फ्री, घर होम डिलीवरी जी।
और प्राइस भाई साहब 75,000 के अंदर।
हर 20 किलो गारंटी है जी, दूध तो 25 किलो देगी, लेकिन गारंटी 20 किलो से ऊपर देंगे जी आप।
जी जी। अभी फार्म पर और कितनी है जी गिरलैंडो?
गिरलैंडो एक और है जी अपने पास 25-26 किलो की जी, वो भी नहीं वीडियो में नहीं है जी वो एक बार।
वीडियो में दिखाई जाएगी कि अलग से है जी? यानी कि जोड़ी कोई भाई लेना चाहता है तो
हाँ जोड़ी लेना चाहिए तो कॉल करके वीडियो मंगा सकता है भाई।
जी जी बांध दो भाई साहब।
इससे
आगे दोस्तों पांचवें नंबर पर एक और भारी भरकम बॉडी स्ट्रक्चर की आप गायें देख सकते हैं। हाइट लेंथ की बात करें तो ये भी गायें काफी अच्छी है। अडर की बनावट भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छा इसका भी अडर रहने वाला है, क्योंकि अभी ये गाय प्रेग्नेंट है। इसके थनों में अभी गैप देख सकते हैं और पीछे से सलवटे आप देख सकते हैं। बहुत बड़ा अडर बढ़ाएगी जी।
बहुत ही बढ़िया जी संदीप भाई, इसने पहली बार में 20 किलो दूध दिया है।
फर्स्ट ब्यांत में।
हाँ जी, अब की बार 24-25 किलो दूध देगी, दूसरी बार भी आएगी जी। अभी 10 दिन बाकी पड़े जी। ऐसी गायों को कई भाई तो प्योर साहिवाल बताते हैं, लेकिन ये 100% मेरे भाइयों प्योर साहिवाल नहीं है, इसमें 5 से 7% मिक्स ब्रीड है।
जी। जी जी।
लेकिन इसको जो सीमन लगा है ना भाई जी, वो साहिवाल ही बताया जिस किसान से आपा ली है, बहुत ही अच्छा सीमन लगा है।
जी। जी जी।
क्योंकि अगर ये बछड़ी ले आती है प्योर साहिवाल तो वो बहुत ही अच्छा पहली बार में 15 लीटर ऊपर दूध दे सकती है जी, क्योंकि इसने तो पहली बार में 20 किलो से ऊपर दूध दिया जी, अब की बार 25 किलो तक दूध देगी, दूसरी बार भी आने वाली है 10 दिन में जी।
जी जी। जी जी।
स्ट्रक्चर देख सकते हैं कितनी हाइट है, कितनी लंबाई है जी, बहुत ही शानदार गाय है जी।
पच्चीस किलो दूध तक आप बता रहे हो।
25 किलो दूध गारंटी से देगी जी।
और ये रिजनेबल सा प्राइस जी।
पिचानवे हजार रुपए की दे देंगे भाई जी, कोई भी भाई ले, होम डिलीवरी फ्री है जी, 1000 किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री है।
जी।
पिचानवे हजार रुपए में घर तक पहुंच के रेट है जी। अडर क्वालिटी, शान स्वभाव, हर एक चीज की गारंटी है जी।
नीचे दोस्तों स्क्रीन पर आपको नंबर शो हो रहे हैं, जो भी गायें पसंद आती है तो भाई साहब को स्क्रीन शॉट डालकर और अधिक इन गायों की डिटेल ले सकते हैं।
जी।
और स्वभाव तो सभी गायों का आप साथ के साथ देख सकते हैं, चलने फिरने में काफी अच्छी है, शांत स्वभाव के अंदर है, कोई भी मारना भागना दौड़ना चंचल स्वभाव नहीं है जी।
बिल्कुल शांत स्वभाव की सभी गाय।
छठे नंबर पर दोस्तों एक और रेड कलर के अंदर आप गायें देख सकते हैं, ये भी काफी शानदार है। जितनी भी गायें दिखाई है भाई साहब अडर की सभी की सभी एक नंबर है जी।
अडर की, हाइट की एक नंबर है जी। हस्त पुस्त गाय रखते हैं जी, आप पैसे दे के खरीदनी है जी, फ्री तो आती नहीं है जी, पूरी सिलेक्टेड गाय ही खरीद के लाते हैं जी बाहर से।
जी जी। और जो भाई वीडियो देखते हैं, जो चैनल के साथ जुड़े हैं, वो भी इसी आशा से जुड़े हैं जी, ताकि उनको एक अच्छी गायें घर बैठे प्रोवाइड हो सके और एक अच्छे इंसान से मिल सके जी।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। जी अपनी तो 25 साल से यही काम कर रहे हैं जी, पूरी गारंटी से। मुझे लगता है जो भाई वीडियो देखते हैं ना, 50-60% तो आदमी जो किसी भी चैनल पर देखते हैं अपने को जानते हैं जी।
जी जी। जी जी।
ये बछड़ी संदीप भाई पहली बार भी आएगी हाँ जी, पहली बार भी आएगी।
फर्स्ट लैक्टेशन में।
और इसका स्वभाव है ना, कई भाई कहते हैं पहले ब्यांत में चंचल होगी, लाते मारेगी, लेकिन भाई जी इसकी एक तो स्वभाव की गारंटी है।
जी। जी।
ये देख सकते हैं हम नीचे बैठ के पूरा परिवार खेल सकते हैं।
जी जी।
हाइट देख सकते हैं कितनी है जी इसकी। और पहली बार में ये 18 से 19 किलो दूध देगी जी फर्स्ट ब्यांत में।
फर्स्ट ब्यांत में।
इसमें भी थोड़ा सा मिक्स ब्रीड है, प्योर साहिवाल नहीं है ये, थोड़ा सा क्रॉस कह सकते हैं, मिक्स कह सकते हैं।
जी जी।
और पहली बार में ही 18-20 किलो दूध की बछड़ी है जी।
जी जी।
18 किलो की तो कोई गारंटी ले ले जी पहली बार में।
जी। और प्राइस भाई साहब
ये जी सत्तर हजार रुपए की दे देंगे जी।
सेवेंटी थाउजेंड के अंदर।
हाँ, सत्तर हजार रुपये में घर पहुंच के रेट है जी।
छठे नंबर पर गाय हैं जी ये।
हाँ जी, देख सकते हैं आज कोई भाई एक साथ भी लोट में ले सकता है, जो डेयरी वाला भाई है वो तो जी।
तो दोस्तों सभी भाई वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो के लास्ट में भी एक बहुत बड़ी गाय दिखाएंगे जी।
हीरा ही दिखाएंगे जी, हीरा ही।
इससे आगे दोस्तों सातवें नंबर पर एक और गाय देख सकते हैं, ये भी प्रेग्नेंट है भाई साहब।
ये भी प्रेग्नेंट है जी, जैसे वीडियो में बताया सभी गाय प्रेग्नेंट है जी।
जी जी
ये बछड़ी भी दूसरी बार ब्याएगी जी।
जी
ये भी साहिवाल के अंदर है, इसमें पाँच सात परसेंट क्रॉस है, लेकिन दूध क्षमता इसकी बीस किलो की है जी।
जी। अच्छा जी, बीस लीटर तक।
हाँ जी, पहली बार इसने सत्रह से अठारह किलो दूध दिया है।
जी
बहुत ही शानदार है, हाइट वेट की। वैसे तो ये साहिवाल में चलती है जी, लेकिन इसमें कोई पाँच चार परसेंट इसका माँ या जैसे कोई फादर रहा है मिक्स में, बछड़ी को है तो सिमन की है, लेकिन सौ परसेंट प्योर नहीं है जी।
जी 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 जी। ब्याने में कितना समय बाकी है जी?
ये भी ब्याने में दस दिन ले लेगी जी।
दस दिन।
हाँ जी, बिल्कुल ठंडी शांत स्वभाव की है जी।
और दूध आप बता रहे हो बीस लीटर तक।
दूध तो बीस किलो की फुल गारंटी है जी, ऊपर ही देगी, कम नहीं देगी जी।
स्वभाव शांत है जी।
बिल्कुल शांत है, देख सकते हैं जी, कोई भाई ले सकते हैं, शांत, बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय जी।
और प्राइस भाई साहब
ये सर जी बासठ हजार रुपये में दे देंगे, एक हजार किलोमीटर ट्रांसपोर्ट फ्री जी।
सिक्सटी टू।
हाँ जी, बासठ हजार रुपये में एक हजार किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री।
आज की वीडियो की दोस्तों लास्ट नंबर पर आप गायें देख सकते हैं, बहुत ही शानदार ब्रीड करेक्टर के अंदर है। बहुत भाई ऐसी गायों की डिमांड करते हैं क्योंकि आज के गर्मियों के सीजन में की बात आती है तो लमसम अस्सी परसेंट भाई ऐसे होते हैं जो थारपारकर गायों की ब्रीड के बारे में बात करते हैं भाई साहब। और इस गाय का जो अडर है वो भी देख सकते हैं, फोर बाई फोर अभी अडर इसने बना रखा है। बहुत रेयर ऐसी अडर क्वालिटी देखने को मिलती है भाई साहब ऐसी गायों में।
हाँ भाई जी, ये सौ परसेंट सूरतगढ़ फार्म की है जी। सी हाँ, सीसीबीएफ सूरतगढ़, माले मुँह कर लो, सूरतगढ़ फार्म की है जी।
सूरतगढ़ सीसीबीएफ फार्म की।
ये अडर क्वालिटी देख सकते हैं।
जी
इसकी माँ जी दो थन की आई थी फार्म से और उसने इस बछड़ी को जन्म दिया था।
अच्छा जी,
रोक लो, रोक लो, कोई बात नहीं, डरती है वो, वहां बार रोक लो, कोई नहीं है इधर।
यानी कि सीसीबीएफ ब्लड लाइन से ये है।
हाँ जी, हाँ जी, और बिल्कुल शांत स्वभाव की है, आप कैसे भी टच करो, थोड़ा डर रही है गाय, ये देख सकते हैं जी।
जी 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 जी
सूरतगढ़ सीसीबीएफ फार्म को जो जानते हैं वो तो उनको तो पता ही है जी, बिल्कुल शांत स्वभाव की है जी।
जी। ब्याई हुई जी,
नहीं जी, अभी ये ब्याने वाली है दो चार दिन में जी।
प्रेग्नेंट है अभी।
हाँ जी
तो ऑर्डर तो अभी बहुत शानदार बना रखा है जी।
भाई जी, ये फार्म का एक रिकॉर्ड है, अभी पहलन बछड़ियाँ वहां पंद्रह पंद्रह किलो दूध देती हैं और इसने भी पहलन ने पंद्रह लीटर दूध दिया जी।
जी ये अच्छे ब्रीड के परिणाम होते हैं जी।
हाँ, ये फार्म की बहुत ही अच्छी गाय की थी, दो थन की गाय काफी महंगी खरीदी गई थी वहां से, उसने इस बछड़ी को जन्म दिया था जी।
जी कितनी दूध क्षमता की अपेक्षा है जी?
अब की बार जी सत्रह अठारह किलो दूध तो बड़े आराम से दे देगी जी।
सत्रह से अठारह लीटर।
हाँ जी,
और प्राइस भाई साहब इसका?
प्राइस सर जो भी भाई देख रहे हैं वो कॉल कर सकते हैं, जैसे फोन पे करेंगे जिसका प्राइस तो।
यानी कि इस गाय का प्राइस है जो जो भाई इंटरेस्टेड है लेने के।
हाँ, जो थारपारकर चाहते हैं भी जो 50 डिग्री भी टेम्परेचर हो तो इसको कोई प्रभाव ना पड़े।
जी। जी। जी जी।
थारपारकर का यही मतलब है, थार थार मतलब सूखे एरिया की गाय जी।
जी जी।
50 डिग्री भी टेम्परेचर हो इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा जी।
जी। जी जी।
और दूसरी बार अब की बार ये दूध भी 18 किलो तक तो मामूली सी बात है देगी, 20 किलो दूध की बछड़ी है।
जी।
चला दो चला दो, बहुत ही शानदार है जी। और जो भाई लेना चाहते हैं कॉल कर लें जी, कॉल करके इसके बारे में अधिक जानकारी ले सकते हैं।
जी। तो आज की वीडियो में दोस्तों आठ नई गायों का लोट भाई साहब ने सेल के।
आठ गाय दिखाई और आठ की आठ एक से बढ़कर एक है जी, और हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ है जो भी भाई ले।
जी जी। जी जी।
हाँ जी, आके एक बार विजिट जरूर करें फार्म पे।
धन्यवाद भाई साहब। जी।
गंगानगर में कहीं भी गंगानगर जिले में क्षेत्र में कस्टमर आता है तो उसको पहले गंगानगर आना ही पड़ता है जी।
जी।
और अपना गंगानगर मेन सिटी में फार्म है, और जितने आगे वीडियो लगती है इसी रोड से होकर के लोगों को गुजरना पड़ता है।
जी।
जो भी भाई आते हैं बाहर से तो अपने गेट के आगे से सभी गुजरते हैं जी।
जी। जी।
तो मेन रोड पे सुभाष बिश्नोई Dairy Farm का बोर्ड लगा हुआ है, गंगानगर से निकलते ही तो आके विजिट करके जरूर जाएं, गाय देखें जरूर।
जी।
कोई भाई गंगानगर आया हो, किसी बार की प्रॉब्लम हो तो भी हमसे कॉल कर सकते हैं। अपनी गाय देख परख के आके कहीं कहीं से भी खरीदे, एक बार विजिट जरूर करें फार्म पे आके जी।
कोई भाई इतनी दूर से आ रहा है, गायें देखकर यहाँ पर थकान जरूर उतरा के जाएंगे भाई।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, देख के जरूर जाइए।
चाय पानी का मौका सुभाष जी को जरूर दें।
हाँ हाँ, आप रेस्ट करें, चाय पानी रोटी खा पी के जाइए।
धन्यवाद जी।
तो आज हमारे पास हरियाणा क्षेत्र से भाई आए हुए हैं जिन्होंने देसी गाय खरीदी है साहिवाल नस्ल में। तो ये कल से आए हैं, क्या एक्सपीरियंस रहा, कैसी गाय ली, अपने फार्म से नहीं लिए फिर भी आप इनको हमने और अलग फार्म से दिलवाई है। दूर से आए थे भाई कल, तो भाई से सबसे पहले तो इनका नाम क्या है, एड्रेस क्या है, ये आपको बताते हैं। नमस्कार भाई जी, तो अपना नाम क्या है जी पहले तो ये बताएं जी।
नमस्कार भाई साहब। भाई साहब मेरा नाम संदीप है।
संदीप जी,
हाँ जी, अपना जिला सोनीपत है और तहसील गोहाना है जी।
तहसील गोहाना, जिला सोनीपत से।
गोहाना, जिला सोनीपत जी।
और भाई जी अपना क्या नाम है जी?
राजू जी।
राजू।
हाँ खानपुर जी।
अपना गांव जी? खानपुर, जिला जिला सोनीपत।
हाँ सोनीपत। हाँ तहसील तहसील खानपुर।
और भाई जी आप, आपका नाम जी?
सुधीर नाम है जी और गांव खानपुर, तहसील गोहाना और जिला सोनीपत।
सुधीर। हाँ तो भाई जी आप कल से हमारे फार्म पे आए हुए जी,
हाँ
हाँ जी।
कैसा लगा जी हमारा?
कल के आए एक नंबर का लगा जी बढ़िया
बहुत
क्योंकि आपने यूट्यूब पे देख के आए हो जी।
सेवा करी बढ़िया।
हम यूट्यूब पे देख के आए
हाँ यूट्यूब पर देखा है जी।
हाँ, तो पहली बार ही भाई जी आए हैं, तो आपको जैसे आए हो कल से तो कैसा एक्सपीरियंस रहा,
थे, बहुत अच्छा हुआ।
ना
जो और भाई भी आपको देख रहे हैं, क्या गाइड करना चाहोगे जी?
बढ़िया सेवा करी जी गाइड बढ़िया करे जी गाँव दिखाई हंडा के सारी बढ़िया काम करे जी है ना।
जी
कोई उसा काम नहीं दो नंबर का, सब अच्छा काम है और
दो नंबर का काम नहीं को नुमाना बकाव है।
जी, जो आपको पसंद आई वही गाय लीजिए,
अच्छा अच्छा पशुधन है।
हाँ वो है पसंद जो
आज जो हमको पसंद है।
तो आपसे कोई जबरदस्ती करके रेट तो नहीं
पसंद आए।
नहीं नहीं,
ना कोई कोई
लगाया जी?
कोई कोई जबरदस्ती नहीं।
ज़बरदस्ती नहीं अपनी उस ली है जी कत्ती।
तो भाई साहब ने जो गाय ली है ना, इनको उन्हीं गायों को यहाँ ही पैसे फालतू मिल रहे हैं। तो गाय की को तो आपको मंदी मिली ना जी?
हाँ हाँ मंदी मिली जी, गाय मंदी मिली, यहाँ दे रहे पाँच पाँच हजार नफा, कई फोन आ लिए।
हाँ, आपको दोनों गायों को दस हजार। कई आदमी इनके साथ वहीं के हरियाणा के भाई हैं जो इनको फोन करें हमसे दस हजार फालतू ले लो, हमें गाय दे दो, हमारे फार्म से नहीं ली, हमने इनको दिलवाई है।
हाँ हाँ हरियाणा के भाई। हाँ गाय दे दे हमने
तो इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बताना चाहता हूँ, ये नहीं हमारे फार्म पे आए हो तो हम ही से गाय लो, ये
दिलाई है।
नहीं नहीं,
जरूरी नहीं है जी।
और ना को नो भाई आए तब अपना कितने जाओ, बढ़िया सेवा करी, बढ़िया लौटाए यहाँ पर है ना,
हाँ
बढ़िया खाना बढ़िया
बढ़िया खाना कोई नहीं ना, फिर भी वही सेवा, फिर सेवा तो करी।
नहीं खाना वो तो हमारी सेवा करने का फर्ज है जी। आप हाँ जी मेहमान हो जी आप हमारे, कोई ये बात नहीं है।
एक तो नुका दे भाई, एक एक तो नुका दे भाई ना सब पसंद आए तो जाओ अपना आंडे का तुमने दिखाई बढ़िया डाले।
नहीं नहीं, आप जैसे कल भाई आए तो हम खुद नहीं भी थे तो भी मैंने दूसरे भाई को भेजा इनके साथ, भी इनको जो गाय अच्छी लगे वो दिलाओ, ले ना ले, अपना रात रुको, अपनी रोटी पानी खाओ, जो आपको अच्छी लगे वो लो।
हाँ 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 ना ना कोई बढ़िया। हाँ वो जो
तो भाई जी ने कल शाम को रात के समय गाय ले ली थी, आज आएंगे ये गाय अपनी लोड करवा के।
हाँ हम्म।
तो कोई आपको कोई ऐसा तो नहीं भी कोई आपसे लूट मार हुई हो?
नहीं नहीं, कोई परेशानी नहीं हुई हमारे।
ना ना कोई लूट मार नहीं करते, कोई भी करते, बढ़िया परेशानी नहीं।
तो और मैं एक बात हर बार वीडियो में कहता हूँ भी एक बार आप आके विजिट जरूर करें, भी आपको आदमी का पता लगे फार्म कहाँ पे है, क्या लोकेशन है।
हाँ ना सही कहा जी।
सही बात है।
हम्म हम्म ना ना कति
एक बार आप आके देख जाओ ना तो दूसरी बार कैसे भी ले सकते हो।
नहीं, हम तो बार बार आएंगे
हाँ जी, क्योंकि जो भी भाई अब सोनीपत एरिया के हैं बहुत लेते हैं, तो भाई साहब का नाम और गांव बता दिया गया है, इनके कोई नंबर भी लेना चाहिए ले ले, हमारे बारे में पूछ ले।
बार बार आएंगे जी, बार बार है। हाँ ना बेशक कोई नंबर ले लो, कोई बेशक है।
कई भाई ऑनलाइन मंगाते हैं भी पैसे डाल दिए गाय आएगी कि नहीं आएगी, तो ये हमारे घर पे है जी, हमारी लोकेशन पे है।
हम्म ना कर पाए
भाई साहब कोई धोखाधड़ी तो नहीं है ना?
ना कोई धोखाधड़ी नहीं भाई, कति खुश है भाई, इतना बढ़िया भाईचारा।
खुश हो ना? हाँ जी।
कल से हम इनके फार्म पर भी गा नहीं ली और फिर भी भाई ने भाई हम अपने घर पर रेस्ट करवा, खाना बढ़िया ना, बहुत अच्छी गाय,
नहीं हमारे वीडियो में कहते हैं जी भाई हमसे लो मत लो, आके आराम से यहाँ देखो।
ना, बहुत अच्छा हुआ।
दस हजार रुपये मुनाफा मिल रहा है, फिर भी हमने तो अपने घर खातिर लिए गा, बहुत अच्छी गाय दिलाई और बहुत साफ सुथरा फार्म है भाई।
हाँ जी जी हाँ, धन्यवाद जी।